Biden Joe Biden पहुंच रहे हैं भारत मंडपम और कुछ ही देर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने होंगे।
पहला दौरा है इनका भी। अगले साल लास्ट में। आप अभी थोड़ा जी।
राष्ट्रपति जो बाइडेन कल द्विपक्षीय बातचीत, बायलैटरल मीट हो चुकी है प्रधानमंत्री मोदी के साथ जो बाइडेन है।
महज दो महीनों के अंदर दो बार बड़ी बड़ी बैठकें हुई।
हम्म।
कल तो टाइम क्रंच करीब एक घंटे की बैठक हुई थी।
एक घंटे से ज्यादा कुछ
एक घंटे हाँ उनतीस पॉइंट थे उस ज्वाइंट स्टेटमेंट के। आमतौर पे ज्वाइंट प्रेस करते हैं ये लोग, लेकिन क्योंकि अभी जी ट्वेंटी के आयोजन में भारत फंसा हुआ है तो ज़्यादातर जो मीटिंग्स है एल के यानी लोक कल्याण मार्ग में हो रही है प्रधानमंत्री आवास पे। लेकिन जो बाइडन की मीटिंग खास थी, आज मीटिंग होने वाली है और जो बाइडन पे तो सबसे ज़्यादा नज़र थी मुझे लगता है तमाम जी ट्वेंटी के नेताओं को, और क्रम में भी अगर
और अब क्वाड के लिए भी उनको न्योता दिया गया है। क्वाड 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 के सम्मेलन
क्वाड के लिए न्योता, और जिसका हम जिसकी हम लोग बात कर रहे थे कि हो सकता है कि अगले गणतंत्र दिवस पर उन्हें आमंत्रित किया जा सके, तो अगले साल के अंत में अमेरिका में भी चुनाव होगा।
जी।
भारत में तो चुनाव है ही, अमेरिका में भी भारतीय मूल के लोग बहुत मायने रखते हैं। तो एक
और बार मायने तो इतना रखते हैं कि अब तो ऐसा लग रहा है कि आ, ऐसा ना हो जाए कि दोनों रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक में दोनों तरफ ही जो उपरा, उप, उपराष्ट्रपति पद के जो उम्मीदवार हों
के
उम्मीदवार है दोनों भारत
दोनों ही भारतीय भारतीय मूल के हो सकते हैं।
और किशोर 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 एक किशोर अभी तो अभी तो स्क्रीन पे वक्त है कि जो बाइडन और प्रधानमंत्री मोदी के हैंडशेक को ही देखा जाए, लेकिन अब से थोड़ी देर पहले हम लोग बात कर रहे थे bipolar, multipolar, unipolar.
विवेक रामास्वामी हो सकते हैं और कमला हैरिस तो हैं ही।
Bipolar world था कोल्ड वॉर के दौरान, फिर बीच में लगा कि यूनिपोलर सिंगल यानी यूनिपोलर गया, अमेरिका की ताकत बढ़ी।
ये देखिए इधर ये
ये
राष्ट्रपति जो बाइडेन और प्रधानमंत्री मोदी की मुलाकात आ, कुछ वक्त पहले भी।
मुझे लगता है ये लास्ट अतिथि होंगे जो आए हैं, और क्रम में भी अल्फाबेटिकल में भी यूएस का अंतिम होता है, तो मुझे लगता है कि ये देखिए बताते हुए कोणार्क के
हम्म। आ,
ये प्रधानमंत्री
बारे में ये एक खास तस्वीर किशोर, इसे खास तौर पे देखा जाएगा, अब इसको मीडिया में वायरल होगा।
हम्म।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कौन जी जी
और बकायदा समझा रहे हैं, उन्हें बता रहे हैं उसके पीछे का भावार्थ, उसके पीछे क्या मतलब है, क्या सोच है, वो पूरा प्रधानमंत्री इस समय जो बाइडन को समझाते हुए।
अपने आप में ये हकीकत है कि कोणार्क का ये सूर्य मंदिर जो है वो दुनिया की दुनिया की ऐसी धरोहर है जो जो अपने आप में एक एक मिसाल है कि उस वक्त भारत में क्या हो रहा था। तो कोणार्क को शोकेस करता हुआ भारत, प्रधानमंत्री मोदी और ये नटराज की मूर्ति।
और ये नटराज। तो किशोर हम बात कर रहे थे, भारत ने जो अब डिप्लोमेसी अपनाई है पिछले दस सालों में, नौ सालों में, वो मल्टीपोलर डिप्लोमेसी अपनाई है। वो यूनिपोलर नहीं चाहता, वो बाईपोलर नहीं चाहता।
नहीं, और जो सबसे बड़ा फर्क जिसकी हम बात करें, जो नॉन अलाइंड तो भारत पहले से रहा था।
हाँ,
पहले दो धड़े थे, जो कम्युनिस्ट धड़ा था रूस, सोवियत रूस का, और एक पश्चिमी देशों का धड़ा था।
लेकिन अब कहता है कि हम सबके साथ रहेंगे।
हाँ, पहले हम किसी के साथ नहीं थे, अब हम सब के साथ हैं।
और क्यों एक ही, वो कहता है कि एक ध्रुवीय या द्विध्रुवीय क्यों हो, मल्टी ध्रुव हो।
हाँ,
और दूसरी चीज उन्नीस सौ इक्यानवे।
और उससे न सिर्फ न सिर्फ न सिर्फ आप आ, आ, ये, ये, एक तरह से भारत जो है वो ब्रिज बन रहा है। भारत जो है एक सेतु है आ, पश्चिमी देशों, अब जैसे ये अगर रूस यूक्रेन वॉर की बात करें, उसमें भी भारत एक सेतु है पश्चिमी देशों और रूस के बीच, या चीन के साथ अगर कोई वो, या जो ग्लोबल साउथ और इसकी बात होती है उसमें अफ्रीकी देशों के लिए अफ्रीकी यूनियन को शामिल करना, तो भारत एक सेतु का काम कर रहा है। भारत इस जो पूरा जो थीम है, जो मोटो है, one earth one family one future, उसको दिखाते हुए, और इधर आ,